मंथन चला धारण हेतु देवासुर परिपालन भो। कूर्माकार शरीर नमो हरिभक्तम ते परिपालय माम। जिन्होंने मंदरा पर्वत को उठाया, जिससे समुद्र का मंथन हुआ, जिससे देवों और असुरों का परिपालन हुआ, वे जिनका शरीर कूर्माकार सा है, उनको मेरा नमन है। मैं उन हरि का भक्त हूँ, कृपया मेरी रक्षा करें। राधे राधे जी, PAVITRA VACHAN यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूँ कात्यायनी। भक्तों, जिस प्रकार प्रत्येक एकादशी का अपना नाम और अलग महत्व होता है, उसी प्रकार एकादशी के बाद आने वाली द्वादशी का अपना महत्व और अलग नाम होता है। पौष मास में पुत्रदा एकादशी के बाद आने वाली द्वादशी को कूर्म द्वादशी कहते हैं। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु जी के दूसरे अवतार कूर्म अवतार की पूजा की जाती है। वैसे भगवान श्री हरि विष्णु जी के कूर्म अवतार की जयंती वैशाख पूर्णिमा के दिन मनाई जाती है। आज के इस वीडियो में हम प्रस्तुत कर रहे हैं कूर्म अवतार की कथा। आइए श्रवण करें, परंतु उससे पहले हमेशा की तरह ओम नमो भगवते कूर्म देवाय लिखकर अवश्य कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर दें। कूर्म अवतार को कच्छप अवतार भी कहा जाता है। कूर्म के अवतार में भगवान विष्णु जी ने क्षीर सागर के समुद्र मंथन के समय मंदार पर्वत को अपने कवच पर संभाला था। इस प्रकार भगवान विष्णु जी मंदार पर्वत और वासुकी नाग की सहायता से देवों एवं असुरों ने समुद्र मंथन करके चौदह रत्नों की प्राप्ति की। इस समय भगवान श्री हरि विष्णु जी ने मोहिनी रूप भी धारण किया था। पद्म पुराण में वर्णन है कि देवराज इंद्र ने ऋषि दुर्वासा द्वारा प्रदत्त पारिजातक माला का अपमान किया तो कुपित होकर दुर्वासा ऋषि जी ने श्राप दिया कि उनका वैभव नष्ट हो जाएगा। परिणाम स्वरूप लक्ष्मी समुद्र में लुप्त हो गई। इसके पश्चात भगवान विष्णु जी के आदेशानुसार देवताओं तथा असुरों ने लक्ष्मी को पुनः प्राप्त करने के लिए मंदराचल की मथानी तथा वासुकी की डोर बनाकर क्षीर सागर का मंथन किया। मंथन करते समय मंदराचल रसातल को जाने लगा तो भगवान विष्णु जी ने कच्छप के रूप में अपनी पीठ पर धारण किया और देवताओं और असुरों ने समुद्र से अमृत एवं लक्ष्मी सहित चौदह रत्नों की प्राप्ति करके पूर्ववत वैभव संपादित किया। एकादशी का उपवास लोक में कच्छप अवतार के बाद ही प्रचलित हुआ।
कूर्म पुराण में भगवान विष्णु जी ने अपने कच्छप अवतार में ऋषियों से जीवन के चार लक्ष्य यानी धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का वर्णन किया था। भगवान विष्णु जी ने विश्व कल्याण तथा धर्म की रक्षा करने के उद्देश्य से कई अवतार लिए, जिनमें उनका कूर्म अवतार द्वितीय अवतार था। इस अवतार में भगवान विष्णु जी कछुए के अवतार में प्रकट हुए थे, इसलिए इस अवतार को कच्छप अवतार या कछुआ अवतार के नाम से भी जाना जाता है। इस अवतार को लेने के पीछे भगवान विष्णु जी का उद्देश्य देव दानवों की समुद्र मंथन में सहायता करना तथा मंदार पर्वत का भार उठाना था। यह है भगवान विष्णु जी का कच्छप अवतार की कथा, कूर्म अवतार की कथा। देवता हुए शक्तिहीन तथा बलि बना तीनों लोकों का राजा। एक समय जब देवता को अपनी शक्ति का अत्यधिक अहंकार हो गया था, तब उन्होंने ऋषि दुर्वासा का अपमान किया था। इसी से कृत होकर ऋषि दुर्वासा जी ने देवताओं को श्रीहीन होने का श्राप दे दिया था। इसके पश्चात देवताओं की शक्ति दानवों के समक्ष कम हो गई थी, जिस कारण दानवों के राजा बलि ने देवराज इंद्र को पराजित कर दिया था। एक समय देवराज इंद्र के शौर्य को देख ऋषि दुर्वासा जी ने उन्हें पारिजात पुष्प की माला भेंट की, परंतु देवराज इंद्र ने इसे ग्रहण न करते हुए ऐरावत हाथी को पहना दिया और ऐरावत ने उसे भूमि पर फेंक दिया। दुर्वासा जी ने इससे क्रोधित होकर देवताओं को श्राप दे दिया। इनके देवताओं पर अभिशाप के कारण देवताओं ने अपनी शक्ति खो दी। अब तीनों लोकों पर दानवों का राज हो गया था तथा चारों ओर अधर्म बढ़ने लगा था। यह देखकर देवता अत्यधिक विचलित हो गए तथा वे ब्रह्मा जी के पास मार्गदर्शन के लिए पहुँचे। तब ब्रह्मा जी ने देवताओं को भगवान श्री हरि विष्णु जी से संपर्क करने को कहा। तब सभी देवतागण भगवान श्री हरि विष्णु जी के शरण में गए और देवतागण ने भगवान विष्णु जी से कहा, आपके श्री कमल चरणों में हमारा प्रणाम स्वीकार करें। तब भगवान विष्णु जी ने देवताओं से पूछा, आप सभी देवतागण इतने परेशान क्यों हैं? तब देवताओं ने उत्तर दिया, हमें असुरों ने युद्ध में हरा दिया है, तो प्रभु असुरों से जीतने का कोई उपाय बताएं। तब भगवान विष्णु जी बोले, देवगण, आप सभी समुद्र तट पर जाकर असुरों से समझौता कर ले और मंदराचल पर्वत को मथानी बनाकर वासुकी नाग से रस्सी का काम ले।
तब पर्वतों से जड़ी बूटियाँ हटाकर समुद्र में डालें और असुरों के साथ समुद्र मंथन कर लें। उसके पश्चात समुद्र मंथन में अमृत उत्पन्न होगा, जिसे पीकर देवता अमृत शक्ति को प्राप्त कर अमर हो जाएँगे, जिससे उसी के साथ सभी देवगण शक्तिशाली हो जाएँगे और उसी शक्ति से देवगण असुरों को हरा पाएँगे। उसके बाद भगवान विष्णु जी को प्रणाम कर सभी देवताओं ने असुरों के साथ समझौता किया और समुद्र मंथन की तैयारी में लग गए। तब देवताओं ने रखा राजा बलि के सामने समुद्र मंथन का प्रस्ताव। भगवान विष्णु जी की आज्ञा पाकर सभी देवतागण देवराज इंद्र के साथ राजा बलि की नगरी गए तथा उनके सामने यह प्रस्ताव रखा। वैसे तो दैत्य गुरु शुक्राचार्य जी को देवताओं पर विश्वास नहीं था, किंतु उन्हें उनका यह प्रस्ताव पसंद आया तथा इस कार्य के लिए उन्होंने अपनी सहमति दे दी। इसके पश्चात देवता तथा दानव क्षीर सागर में समुद्र मंथन के लिए पहुँचे। भगवान विष्णु जी ने स्वयं की समुद्र मंथन में सहायता। समुद्र का मंथन करने के लिए विशाल मदारी की आवश्यकता थी, जो उसे मथ सके। इसके लिए भगवान विष्णु जी ने अपने सुदर्शन चक्र की सहायता से मंदार पर्वत को काट कर समुद्र में रख दिया। इस पर्वत की सहायता से देव और दानव समुद्र का, को मथने का कार्य कर सकते थे। अब उन्हें इस पर्वत को घुमाने के लिए एक दृढ़ रस्सी की आवश्यकता थी। इसके लिए भगवान विष्णु जी ने स्वयं अपना वासुकी नाग दिया। वासुकी नाग को मंदार पर्वत पर लपेटा गया। समुद्र मंथन में भगवान विष्णु जी ने असुरों को नाग के शीर्ष भाग, अर्थात मुख की ओर, और देवताओं को नाग की अंतिम छोर, अर्थात पूंछ की ओर रखा। मंथन शुरू होने पर आधार न होने के कारण मंदराचल पर्वत समुद्र में डूबने लगा। तब भगवान विष्णु जी ने सोचा, अब मुझे ही कुछ करना होगा। तब भगवान ने कूर्म रूप धारण किया और मंदराचल पर्वत के नीचे घुसकर उसका आधार बने। क्योंकि समुद्र बहुत विशाल तथा गहरा था और इसमें कोई पक्की भूमि नहीं थी, इसलिए मंदार पर्वत अंदर रसातल में जा रहा था। यदि वह डूब जाता तो समुद्र मंथन का कार्य अधूरा रह जाता। यह देखकर भगवान विष्णु जी स्वयं देवदानवों की सहायता करने के लिए अपना द्वितीय अवतार लेकर आए।
कछुए का पीठ ठोस होता है, उसमें बहुत भारी वजन उठाने की क्षमता होती है। कूर्म अवतार के पीठ का व्यास एक लाख योजन था। इससे मंदार पर्वत उस पर टिक गया। अब देवदानवों ने कई दिनों तक समुद्र मंथन का कार्य किया। इसके पश्चात समुद्र मंथन से एक एक करके चौदह रत्न प्राप्त हुए, जिनमें हलाहल, कामधेनु गाय, माँ लक्ष्मी, ऐरावत हाथी, उच्चैश्रव घोड़ा, कौस्तुभ मणि, कल्पवृक्ष, रंभाप्सरा, वारुणी देवी, चंद्रमा, पारिजात, पांचजन्य, धन्वंतरी भगवान जी तथा अमृत प्राप्त हुए। जैसे ही अमृत प्राप्त हुआ, वैसे ही देवदानों के बीच उसे प्राप्त करने के लिए भयानक युद्ध छिड़ गया। तब भगवान विष्णु जी ने अपना अंश अवतार मोहिनी लेकर उस युद्ध को समाप्त किया तथा सृष्टि का उद्धार किया। जब अमृत का घड़ा लेकर भगवान धन्वंतरी जी प्रकट हुए, तब असुरों ने कहा, देवताओं ने लक्ष्मी जी को विष्णु जी के पास जाने दिया, इसलिए हम ये अमृत लेकर जा रहे हैं। तब भगवान विष्णु जी ने एक सुंदर स्त्री का रूप धारण किया और असुरों के पास गए। तब असुरों ने कहा, वाह, क्या सुंदर स्त्री है, यह तो बिल्कुल लक्ष्मी जी की तरह है, हमें ये स्त्री ही चाहिए। स्त्री के मोहवश उन्होंने अमृत का कलश जमीन पर रख दिया। तभी भगवान विष्णु जी ने वह घड़ा उठाकर देवताओं को दे दिया और कहा कि असुर उस स्त्री के मोह के कारण अमृत को भूल गए हैं, तो देवगण आप सभी इस अमृत का पान कर लें। अमृत पीने के बाद देवताओं ने असुरों को युद्ध में हरा दिया। इस प्रकार भगवान विष्णु जी ने देवताओं के भले के लिए समुद्र मंथन किया और कूर्मावतार लिया। यह है भगवान विष्णु जी के द्वितीय अवतार कूर्मावतार की कथा। भक्तों, आशा है आपको आज की हमारी यह प्रस्तुति अच्छी लगी। इस प्रकार के और वीडियोस पाने के लिए कृपया हमारे YouTube channel PAVITRA VACHAN को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।